हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-05 का ऑल इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप इस बुक को चैप्टर वाइज करते हो, एक एक चैप्टर करते हो, तो ऑलमोस्ट 39 चैप्टर है, बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है। हमारे पास उतना टाइम बचा नहीं है कि हम एक एक चैप्टर कर सकें, जिस कारण से आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि MHI-05 के अंदर में कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, किसके बेस पे हम अच्छे नंबर ला सकते हैं और इस वीडियो को हम करेंगे कैसे। तो इसको हम रफली कवर करेंगे सारे टॉपिक्स को और क्वेश्चंस को देखेंगे कि किस तरह के क्वेश्चंस उसमें बनते हैं, ठीक है। तो ये रहने वाला है हमारा पूरा थीम इस वीडियो का। और आपको वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक सजेशन देना चाहूँगा कि MA History MHI-05 का मैंने दो वीडियो डाला था, जिसके अंदर मैं लास्ट फाइव इयर्स के क्वेश्चन पेपर मैंने कवर करवाया था, 2016 से लेकर 2022 तक के सारे क्वेश्चन पेपर को। तो अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है प्लेलिस्ट का MHI-05 का, आपको वहाँ जाना है, वहाँ से आपको उस वीडियो को देखना है, जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है इस सारे टॉपिक्स के अंदर में भी और आपके Exam में भी, ठीक है। तो एक बार आप ज़रूर देख लीजिए। स्टार्ट करते दोस्तों आज का टॉपिक। सबसे पहला टॉपिक हमारा जो आता है दोस्तों, हड़प्पा सभ्यता का आता है, जिसमें तीन तरह के क्वेश्चन चार तरह के बन जाते हैं। पहला तो क्वेश्चन ये बन जाता है कि हड़प्पा सभ्यता का उद्भव कैसा हुआ, उसके बारे में बता देते हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन बन जाता है कृषि व्यवस्था के ऊपर में, कृषि चारगाही के ऊपर में, कि किस तरह से वो कृषि करते थे, किस तरह से चारा वारा का इंतजाम करते थे, मतलब कृषि आधारित अर्थव्यवस्था के ऊपर में बनता है उनका क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन उनके नगर नियोजन के लिए बनता है कि हड़प्पा सभ्यता में नगर नियोजन कैसा था। और चौथा क्वेश्चन यहाँ पे बन जाता है समकालीन संस्कृतियाँ, ठीक है। अब देखो, क्वेश्चन टॉपिक एक है हड़प्पा सभ्यता, पर उसके अंदर में चार क्वेश्चन बनते हैं। तो इस तरीके से हम इस बुक को पढ़ने, पूरे टॉपिक्स को पढ़ने वाले हैं। अब बात करें हड़प्पा सभ्यता का उद्भव कैसा हुआ, तो आप सबने हड़प्पा सभ्यता इतनी बार पढ़ा होगा कि रट गया होगा कि हड़प्पा सभ्यता क्या है। तो हड़प्पा सभ्यता मेनली नगर नियोजन व्यवस्था के लिए जाना जाता है, ठीक है। प्राचीन कालीन अर्थव्यवस्था है, भारतीय भारत के समीप में बसा हुआ है, ठीक है। भारत पाकिस्तान ये पूरा एरिया कवर करता है, ठीक है। सिंधु घाटी की सभ्यता के नीचे है, सिंधु घाटी नदी के नीचे आ रहा है, तो उसके कारण से सिंधु घाटी की सभ्यता कहते हैं इसको, मौत के घाटी भी कहते हैं। रीज़न क्या है कि यहाँ पे जब खुदाई में कई सारे टीले मिले, कंकाल मिले, इसके कारण से मौत की घाटी भी कहा जाता है। पर हर जगह इसको लिखा हुआ नहीं मिलता है, ठीक है। कहीं आप बोलोगे सर मैंने तो पढ़ रहा था गूगल पे मिला नहीं, तो ये ऐसा है। यहाँ पे सिंधु हड़प्पा सभ्यता का उद्भव कैसे हुआ, तो उद्भव माना जाता है कि प्राचीन समय में जैसे जैसे व्यापार विकसित हुआ तो अलग अलग जगह पे इसका प्रमाण मिलता है कि इस तरह से बनता चला गया, ठीक है। यहाँ पे नगर नियोजन व्यवस्था था, ठीक है। तो नगर नियोजन व्यवस्था के कारण से इसका जो विस्तृत बहुत बड़ा स्वरूप देखने के लिए मिलता है।
व्यापार इसका जो था फैला हुआ था, व्यापार फैला हुआ था, इसका रीज़न कैसे हमें पता चलता है। अब देखो एक ही जगह पे मान लो कोई वॉच है, मान लो एप्पल की कोई घड़ी है, ठीक है, वो दिल्ली में भी मिल रही है और वही अमेरिका में भी मिल रही है, तो हम क्या बोलेंगे, जो बीच में बंदा जो देख रहा है दोनों जगह पे, वो तो ये बोलेगा ना भैया ये तो सेम ही कंपनी का है, मतलब क्या कंपनी यहाँ भी बेचती है और वहाँ भी बेचती है, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ें हो गया, हमें पता चला ना कि व्यापार फैला हुआ है। तो इसी तरह से हड़प्पा सभ्यता के अंदर में भी क्या हुआ कि कई सारे चीज़ें एक जगह पे थी, दूसरी जगह पे भी सेम सिमिलर चीज़ें दिखती थी, ठीक है, जिसके कारण हमने माना व्यापार फैला हुआ है, ठीक है, व्यापार बहुत बड़ा था। किसी चारगाही के अंदर में देखता है कि कई जगह जैसे लोथल लोथल में हमें क्या मिलता है, जोत के निशान मिलते हैं। जोत होता है ना, खेत में जुताई की जाती है, ठीक है, हल के निशान मिलते हैं और जोत के निशान मिलते हैं, ठीक है, अलग अलग तरह की फसलों के, जैसे जो बाजरा, इन सब के फसलों के हमें वहाँ पे प्रमाण मिलते हैं, ठीक है, जिसके आधार पर हम बोलते हैं। नगर नियोजन व्यवस्था की बात करें तो जो पूरा नगर व्यवस्था था वो दो पार्टों में बटा हुआ होता था, जिसमें दुर्ग और निचला शहर होता था, ठीक है, दुर्ग और निचला शहर आता था, ठीक है। इनका दुर्ग क्या होता था, ऊंचाई पे बसा होता था, निचला शहर नीचे होता था, नाम से ही क्लियर होता है, ठीक है। सड़कें इनकी विस्तृत थी, जिसमें ग्रिड प्रणाली पर आधारित थी। ग्रिड प्रणाली कैसा होता है, जो मैथ की कॉपी आपने देखा होगा ना, इस तरीके से, तो इस तरीके से ग्रिड प्रणाली पे थी, एक दूसरे को 90 डिग्री पे काटती थी, समकोण पे विभाजित होती थी, नालियां ढकी होती थी, जल निकासी का बहुत अच्छा इंतजाम किया जाता था, ठीक है, स्नानागार बनाए जाते थे। तो इस तरीके से बहुत सारे पॉइंट्स इसके अंदर में बनते हुए चले जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप हड़प्पा सभ्यता को एक बार स्टडी कर लेना, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है। दूसरे टॉपिक की हम बात करें तो यहाँ पे आता है हमारा गुप्त साम्राज्य की अर्थव्यवस्था और कृषि उत्पादन। अगर आप गुप्त साम्राज्य की अर्थव्यवस्था की बात करो तो गुप्त साम्राज्य मेनली अपने धर्म के लिए जाना जाता है, धर्म के लिए, कला के लिए, साहित्य के लिए, विज्ञान विज्ञान विकास के लिए इसको जाना गया, ठीक है। आर्थिक जो ढांचा था इनका बहुत मजबूत हुआ, आर्थिक तौर पर बहुत ज़्यादा ये मजबूत हुए। साथ साथ में कृषि उद्योग व्यापार में वृद्धि हुआ, जो इनका कृषि उद्योग व्यापार था उसमें इन्होंने बहुत ज़्यादा वृद्धि करी, यहाँ पे इसके लिए भी जाना गया, ठीक है। कर टैक्स, जो कर व्यवस्था था, टैक्स व्यवस्था था, वो भी इन्होंने इंप्लीमेंट किया, अलग अलग तरीके से टैक्स लाया। जो गुप्त साम्राज्य की स्थापना थी श्रीगुप्त ने करी थी, ठीक है, श्रीगुप्त ने कब करी थी, तो 319 से में करी थी और 350 तक में उसने शासन किया था। इसके गुप्त साम्राज्य के जो सबसे महान राजा के तौर पे जाने गए वो आ जाता है चंद्रगुप्त, ठीक है, चंद्रगुप्त जाने जाते हैं, ठीक है, चंद्रगुप्त जाने जाते हैं। चंद्रगुप्त को महाराजा धीराज की उपाधि दी गई थी, महाराजा धीराज की उपाधि मिली थी इनको, ठीक है। तो इस तरह से समझ में आता है, तो यहाँ पे ये आ जाता है। इसमें कृषि उत्पादन वाला जो दूसरा क्वेश्चन बनता है उसमें आ जाता है कि कृषि उत्पादन किस तरह का था। तो जैसे कर व्यवस्था तो सभी में था, ठीक है, तो कृषि उत्पादन के लिए ना राज्य की तरफ से सहायता देना, जैसे सिंचाई के लिए, ठीक है, सिंचाई की व्यवस्था करवाना, बीज उपलब्ध करवाना, इस तरह की जो चीज़ें होती थी ना। और किसानों के लिए क्या होता था कि भूमि अनुदान में देना, भू भू अनुदान देना। भू अनुदान मतलब क्या, जमीन देना जहाँ पे वो खेती कर सके, जो भूमिहीन किसान होते थे उनके लिए, ठीक है। और उन उसका फ़ायदा क्या होता था कि जैसे मान लो मेरे पास ज़मीन नहीं है तो मैं तो खेती नहीं कर रहा, मैं तो बेरोजगार हूँ, पर आपने अगर मुझे ज़मीन दिया तो मेरे पास ज़मीन मिल गया, अब मैं उस पर खेती करूँगा। तो मैं पहले जब मेरे पास रोज़गार नहीं था तो मैं टैक्स नहीं पे कर रहा था, पर अब मेरे पास रोज़गार है तो मैं क्या करूँगा, आपको टैक्स भी पे करूँगा, तो राजा को तो प्रॉफिट हो रहा है। और वो वाला ज़मीन तो पहले ही खाली था तो उस पर तो टैक्स मिल नहीं रहा था, पर अब मिल रहा है तो राजा को प्रॉफिट हो रहा था। तो इस तरीके से टैक्स व्यवस्था भी लाया गया। भूमि के आधार पर टैक्स व्यवस्था ली जाती थी, फसल के आधार पर भी टैक्स व्यवस्था ली जाती थी। जैसे मान लो आपकी भूमि कैसी है, ज़मीन कैसा है, उसके आधार पर टैक्स व्यवस्था, फसल आपका कैसा उगा उसके आधार पर टैक्स व्यवस्था, इस तरह से इम्प्लीमेंट किया जाता था, ठीक है। तो यहाँ पर ये भी आ जाता है। आप देखो, अगर आप गुप्त साम्राज्य पढ़ो, सातवाहन साम्राज्य पढ़ो, कुषाण साम्राज्य पढ़ो, मौर्य साम्राज्य पढ़ो, इन सब में ऑलमोस्ट जो पॉइंट्स बनते हैं कृषि को लेकर, अर्थव्यवस्था को लेकर, काफ़ी हद तक सेम बनते हैं, सिमिलर बनते हैं। बस थोड़ा बहुत ना उनके शासक और उनके जो अलग तरह की चीज़ें इंप्लीमेंट की गई ना वो बदल जाती हैं सिर्फ, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है हमेशा। चलिए हम थोड़ा सा इसको रफ करते हैं, फिर अगला पॉइंट देखते हैं। ये भी जो मैंने MHI-05 पढ़ाया था दोस्तों पहले भी, तो उसका भी बहुत बड़ा था वो। रीज़न ये है कि इसके जो चैप्टर्स हैं बहुत ज़्यादा डीपली है, ठीक है, डीपली कंसर्न है चैप्टर है, उसको आप पढ़ोगे सही से टाइम दोगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है, पर इंटरेस्टिंग चैप्टर है, इंडियन इकोनॉमिक के बेस्ड है, तो आपको बहुत सारी चीज़ें पता चलेंगी और ये समझ में आएगा कि आज जो हमारी गवर्नमेंट अलग अलग तरह के रूल इंप्लीमेंट करती है एज लाइक जीएसटी, तो वो उस समय भी कहीं ना कहीं हमें देखने के लिए मिल जाता था, ठीक है। अगला टॉपिक आ जाता है दोस्तों मौर्य साम्राज्य की अर्थव्यवस्था। मौर्य साम्राज्य की अर्थव्यवस्था की बात करें तो चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा मौर्य साम्राज्य की स्थापना की गई। मौर्य साम्राज्य के बारे में हमें पता कैसे चलता है, तो इंडिका नामक एक पुस्तक है, किसने लिखी थी, मेगास्थनीज ने लिखी थी। अर्थशास्त्र नामक एक पुस्तक है, इनके थ्रू हमें इसके बारे में पता चलता है, ठीक है। अब देखो मौर्य साम्राज्य के बारे में हमें ये जानकारी के स्रोत तो मिल गए। अर्थव्यवस्था कैसा था, तो उनकी अर्थव्यवस्था बहुत विशाल थी। विशाल होने का मतलब क्या कि वो बहुत बड़ा एरिया को कवर करते थे, ठीक है। उसके बाद में उन्होंने क्या किया, अधिकारियों की नियुक्ति करी। अधिकारी की नियुक्ति क्या होती थी कि जैसे मान लो अलग अलग लोगों की नियुक्ति किया, भैया ये वाला टैक्स ये देखेगा, वो वाला टैक्स वो देखेगा, इस तरीके से अधिकारियों की नियुक्ति करी, जिसके कारण से राजस्व कलेक्शन, जो टैक्स कलेक्शन होता था ना, उसमें बहुत ज़्यादा उनकी हेल्प हुई, ठीक है, जो टैक्स के लिए उनको हेल्प मिली, ठीक है। और नए नए तरह के कर व्यवस्था लाए गए, ठीक है। मूल्य निर्धारित किया गया। मूल्य निर्धारित मतलब क्या होता है कि किसी भी वस्तु के ऊपर में कितना टैक्स लगना वो पहले से फिक्स कर दो, स्थायी कर लाया गया, ठीक है। और अलग अलग वस्तुओं पे अलग अलग तरह का टैक्स लगता था, जैसे आज के समय में जीएसटी होता है ना, किसी पे पाँच परसेंट, किसी पे अठारह परसेंट, तो इस तरह का कर व्यवस्था भी लाया गया, ठीक है। यहाँ पे जो शासन प्रणाली थी, सभी को रिपोर्ट किसको करना होता था, राजा को डायरेक्ट करता था। जैसे मान लो जितने भी केंद्रीय मंत्री होते ना, कुछ भी प्रॉब्लम होती है किसको रिपोर्ट करते हैं, तो प्रधानमंत्री को करते हैं। तो सेम एज लाइक वहाँ पे भी इस तरह से की चीज़ें की गई थी, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे हम दूसरा टॉपिक बात करते हैं सातवाहन साम्राज्य की, कि सातवाहन साम्राज्य की अर्थव्यवस्था कैसी थी। तो सातवाहन साम्राज्य की जो स्थापना करी थी सिमुक ने करी थी। किसमें करी थी, तो दो हज़ार, ओ, दो हज़ार कह रहा हूँ, सॉरी, दो सौ दस ईसा में करी थी सिमुक ने, ठीक है। श्रीमुख भी कहते हैं इसको, सिमुक भी कहते हैं, ठीक है, तो थोड़ा सा याद रखना।
राजधानी इनकी अगर हम देखें राजधानी क्या थी, तो अमरावती और प्रति, प्रतिष्ठान करके इनकी राजधानी थी, ठीक है, इनकी राजधानी ये आ जाती है। इनकी जो वहाँ पे व्यवस्था थी वो कृषि आधारित थी, पूरी पूरी अर्थव्यवस्था कृषि आधारित थी। कृषि आधारित होने के कारण से यहाँ पे चावल कपास की खेती बहुत मात्रा में होती थी और बाहर भेजा भी जाता था व्यापार के लिए, मतलब दूसरी दूसरी जगहों पे भेजा जाता था। कृष्णा और गोदावरी नदी के कारण से यहाँ पे चावल और कपास की खेती में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने के लिए मिलती है। सिंचाई व्यवस्था सरकार द्वारा लागू किया जाता है, व्यापार उद्योग को प्रोत्साहन दिया जाता है और दान, जो भू अनुदान जैसे चीज़ें, ठीक है, मंदिरों के लिए दान देना, ये सब चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। साथ साथ में सिक्कों का प्रचलन, मोहरों का प्रचलन बढ़ता है, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे सातवाहन साम्राज्य हमारा कवर हो जाता है। अगला जाता है हमारा कुषाण साम्राज्य। कुषाण साम्राज्य की हम बात करते हैं तो राजा कनिष्क के द्वारा कुषाण साम्राज्य की स्थापना करी गई। ये पहला साम्राज्य बना जिसने अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की स्थापना करी भारत के अंदर में, ठीक है। भारत के अंदर में जो इंटरनेशनल हम व्यापार करते हैं, मार्केट करते हैं, ठीक है, ट्रेड करते हैं, उसकी स्थापना किसने करी थी? कुषाण ने करी, हम ये मानकर चल सकते हैं। रेशम मार्ग एक आमदनी का प्रमुख केंद्र था, कुषाण ने ये माना, क्योंकि रेशम मार्ग जैसे जो रास्ते थे ना कि इस तरह से इधर से इधर जाएंगे, तो उन पर उन्होंने टोल नाका लगा दिया, भैया आप इधर से गुजरोगे तो पैसा दो, तो इस तरह से ये आमदनी का प्रमुख केंद्र बना, ठीक है। मसाले, मोती, मलमल, हाथी के दांत, चंदन, इत्र, इन सब का उपयोग मतलब आयात निर्यात किया जाता था, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता था, ठीक है। उस समय पे ये कुषाण साम्राज्य के टाइम पे रोम में बहुत ज़्यादा व्यापार बढ़ रहा था हमारा रोम से, ठीक है। रोम से व्यापार बढ़ने के कारण से क्या हुआ कि हमने वहाँ पे इन सब चीज़ों का निर्यात करने लगे, जैसे आपका मसाले हो गए, मोती हो गया, मलमल हो गया, हाथी के दांत हो गए, ठीक है, चंदन हो गया, इत्र हो गया, इन सब का करने लगा, ठीक है। इसके साथ साथ में क्या होता है कि ये इसमें जो सिल्क मार्ग होता है, सिल्क मार्ग होता है कुषाण साम्राज्य के अंदर में, सिल्क मार्ग, सिल्क मार्ग के ऊपर में जो बिचौलिए होते हैं उनका आमदनी का प्रमुख केंद्र बनता चला गया, बिचौलियों का बढ़ोतरी हुई, ठीक है। बिचौलिए मतलब क्या, जो उस रूट से माल निकलवाने ले जाने का काम करते थे या फिर आपको मिलवाते थे, जो सिल्क का व्यापार करवाते थे, उस तरीके की चीज़ें, तो वहाँ पर इनकी बढ़ोतरी हुई, ठीक है। समझ में आता है। तीसरा टॉपिक हमारा क्लियर है, रफ करते एक बार, फिर अगला टॉपिक की ओर बढ़ते दोस्तों। दोस्तों आप सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है, जो भी स्टूडेंट्स देख रहे हैं, तो मैं भी एक एज ए स्टूडेंट ही हूँ, कभी भी कोई कितना बड़ा नहीं होता, हमेशा सीख ही रहा होता है। तो अगर कुछ गलती होती है तो कई बार बच्चे होते हैं ना कि वो बता रहे होते हैं कि सर ये गलती है, तो आप भी बताया करो अगर कुछ गलती लग रही होती है कि हाँ मुझे इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, तो मस्ट भी कमेंट, ठीक है। तो मैं आपको इम्प्रूव करके नेक्स्ट टाइम अच्छे से बताऊँगा। और दूसरी चीज़ दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप सबको लिए वैल्यूबल होगी ये वीडियो, ठीक है। तो अगर आपको वैल्यूबल लगती है तो कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, जिससे हमें मोटिवेशन मिलती है। अगर हम मोटिवेट हैं, हमारी टीम मोटिवेट है, तो हम सोचते हैं कि यार और मेहनत करना चाहिए, आपके लिए वीडियो बनानी चाहिए, ठीक है। और रीज़न क्या है इस तरह के टॉपिक पे वीडियो बनाने का, ऐसा नहीं कि हम इतने ज़्यादा फ्री है कि हम वीडियो बना रहे हैं या हमें यूट्यूबर बनना है, वी आर नॉट यूट्यूबर. सबसे पहली चीज़, कई बार बच्चे कमेंट करके कह रहे होते हैं कि सर हम आपकी यूट्यूब को सपोर्ट, हम यूट्यूबर नहीं है, ठीक है, बस आपकी हेल्प के लिए आ रहे हैं, क्योंकि हमने ये चीज़ें प्रॉब्लम फेस करी है, हम भी MA History के स्टूडेंट रह चुके हैं, ठीक है। पूरी टीम में चार लड़के ऐसे हैं जो MA History पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो वो हमने प्रॉब्लम फेस करी है, वो आप प्रॉब्लम ना फेस करो उसके लिए हम वीडियो लेकर आ रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप चीज़ें अप्रिशिएट करते हो तो बहुत अच्छा लगता है। चलिए अगला क्वेश्चन के हम बढ़ते हैं। चोल शासकों के अधीन भू अधिकार, ठीक है, चोल शासकों के अधीन भू अधिकार क्या थे, ठीक है। अब यहाँ पे हम चोल शासकों की बात करें और यहाँ पे दूसरा एक क्वेश्चन और आता है, ठीक है, यहाँ पे मैंने इंक्लूड कर दिया है, मतलब दोनों क्वेश्चन रिलेट नहीं करते हैं, बट अलग अलग टॉपिक है, बट ज़्यादा टॉपिक्स ना हो उसके कारण से मैंने रिलेट कर दिया है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे आता है, मध्यकाल में भू राजस्व संग्रहण, किस तरह से राजस्व इकट्ठा किया जाता था, टैक्स कलेक्शन किया जाता था ये, ठीक है। तो पहले इसी को पढ़ लेते हैं। टैक्स कलेक्शन के लिए ना क्या होता था, भूमि आधारित टैक्स व्यवस्था होती, भूमि आधारित, आपकी ज़मीन कैसी है, ठीक है, ज़मीन किस तरह का है उसके ऊपर वो टैक्स लेते थे। उपजाऊ है तो इतना टैक्स भरना पड़ेगा, कम उपजाऊ है इतना टैक्स भरना पड़ेगा। अच्छा, आपकी ज़मीन पे शुष्क है, मतलब हल्की नमी वाली है, तो आप ये फसल उगाते हो तो ये टैक्स भरना पड़ेगा। अच्छा, आपका ये शुष्क नहीं है तो आप ये फसल उगाते हो तो ये टैक्स भरना पड़ेगा। तो इस तरह से थोड़ी व्यवस्था थी। और क्या होता था, भूमि का वर्गीकरण किया जाता था। वर्गीकरण मतलब यही जो मैंने बताया ना, ये वर्गीकरण किया जाता था कि भैया वर्गीकृत करो फिर उसके बाद वो टैक्स पे करे, ठीक है। या फिर वो क्या करते थे, ज़मीन आपकी कितनी बड़ी हो उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, आपका अनाज कितना उगा, ठीक है, कितना उगा उसके ऊपर वो टैक्स लेते थे कि इतना अनाज उगा है तो इसके ऊपर इतना टैक्स बनता है, आपको इतना पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से थोड़ी सी अर्थव्यवस्था इनकी चलती है, टैक्स आधारित अर्थव्यवस्था थी। यहाँ पे चोल शासकों के अगर हम भू अधिकार के बारे में बात करें तो यहाँ पर भू अनुदान, ठीक है, भू अनुदान दिया गया। और भू अनुदान के अंदर में आप यहाँ पे मैंने अग्रहार देखो, यहाँ नीचे देखा है ना, भू अनुदान, अग्रहार, ब्राह्मण, ये सारे पॉइंट्स जो हैं, ये वाले अग्रहार, ये ग्यारहवा पॉइंट का, ये इसी में यूज होना है, ठीक है। तो चोल शासकों ने भू अनुदान बहुत ज़्यादा प्रमोट किया। अग्रहार मतलब एडवांस में उपहार के तौर पर दान देना, और ब्राह्मण ब्राह्मणों को दिया गया दान, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ें वो चल रही थी, ठीक है। जैसे अब क्या होता था कि जैसे मान लो राजा के सारी जो भूमि होती थी राजा के अंडर में आती थी, ठीक है। सारी भूमि राजा के पास आने के कारण से क्या हुआ कि अब वो जैसे अब राजा के पास सारी भूमि है तो बहुत सारी पार्ट पे राजा तो जाके खेती करेगा नहीं खुद, या उतना लोग है नहीं उसके पास कि खेती कर पाए, अपना सेनापति को थोड़ा ना बोलेगा जाके खेती करो। तो ये भूमि खाली पड़ी हुई, जैसे ये ज़मीन का टुकड़ा है तो ये ज़मीन का टुकड़ा इधर साइड वाला खाली पड़ा हुआ है, तो राजा ने क्या किया, किसी को अनुदान में दे दिया। अब दान में दिया तो उसका फ़ायदा क्या हुआ, उस बंदे के पास ज़मीन आ गई। जो भूमिहीन किसान हुआ करते थे, जो ब्राह्मण हुआ करते थे, उनको दान में दिया, उसके पास भूमि आ गई, ज़मीन आ गई। अब उसने खेती किया, खेती करने के बाद राजा को टैक्स भी पे किया, तो ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे भू अनुदान के आधार पर उन्होंने बहुत ज़्यादा विस्तृत किया। टैक्स लाया, उसके बाद टैक्स का रेट लाया कि भैया टैक्स भी आपको पे करना पड़ेगा इस आधार पर, अनाज के आधार पर वो भी टैक्स वसूलते थे, ठीक है। जिसके अंदर में प्रमुख ही जो ये अग्रहार और ब्राह्मण होते थे ना, अग्रहार मतलब क्या, उपहार के तौर पे दिया जाने वाला दान, और ब्राह्मण क्या होता था, ब्राह्मणों को दिया जाने वाला दान, ठीक है। ब्राह्मणों को क्यों दान देते थे, तो अगर मान लो किसी ने हाथ देखा, कुछ देखा, ब्राह्मण ने कुछ बताया, शिक्षा दिया, तो उसके आधार पर ना खुशी में या भैया ये लो आपको दान दिया।
जब भी ये दान दिया जाता था ना तो वो हमेशा उपजाऊ भूमि, जो उपजाऊ भूमि रहता था ना, वो ही दान में मिलता था, ठीक है। अब यहाँ से दोनों पॉइंट आपके क्लियर हो रहे हैं। उपजाऊ भूमि ही दान में दिया जाता था, ये एक रूल था। रूल क्यों? अब अगर उपजाऊ भूमि नहीं दोगे तो उसका फ़ायदा क्या होगा उनको, वो करेंगे क्या? पर यहाँ पे ये भी देखने के लिए मिलता है कि जो अगहार उपहार के रूप में दिया जाता था छोटे लोगों को, छोटे किसानों को, जो मतलब बहुत जिनके पास भूमिहीन थे, वो बंजर भूमि को भी उपजाऊ में बदलते थे, ठीक है, मेहनत करते थे, जंगलों को साफ करते थे, ठीक है, जो जंगल थे ना, जंगल उनको वो हटाते चले गए, ठीक है, जंगल तक को। तो इस तरीके से चीज़ें चल रही थी, ठीक है। तो यहाँ पे भू अनुदान बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जाता है, टैक्स आ जाता है, और वहाँ पे सिंचाई को प्रमोट करना, सिंचाई को बढ़ावा देना, किस तरह से सिंचाई हम ला सकते हैं, कुएं का निर्माण करवाना, ठीक है, नहरें बनवाना, बनवाना, नालियों को खुदवाना, तो इस तरह से चीज़ें भी थी जो भू अधिकार के उसमें आता है चोल साम्राज्य शासकों के, ठीक है, समझ में आता है। अगला आ जाता है हमारा दोस्तों यहाँ पे भू नीति, पांचवा पॉइंट आ जाता है हमारा भू, ब्रिटिश भारत की भू नीति, दिल्ली सल्तनत तथा मुगल साम्राज्य की भूकर। देखो यहाँ पे हम भू नीति की बात करें तो यहाँ पे दो तरह की नीति आ जाती है, ठीक है। दो तरह की नीति कौन कौन सी, जो इंपॉर्टेंट है, बहुत सारी नीतियाँ हैं, बट यहाँ पे हम दो तरह की बात करने वाले हैं। दो तरह की कौन कौन सी, तो एक तो आ जाती है हमारी जैसे स्थायी बंदोबस्त वाली, रुको मैं थोड़ा सा रफ कर लेता हूँ। यहाँ पे दो आ जाती हैं, एक स्थायी बंदोबस्त वाली और दूसरी होती है बंदोबस्त वाली, भू बंदोबस्त वाली, ठीक है। अब दोनों में डिफरेंस क्या है उसके बारे में हम बात करें तो देखो यहाँ पे दो तरह की भूनीति आती है, एक आ जाती है इस भू बंदोबस्त वाली, भू बंदोबस्त वाली। भू बंदोबस्त वाले में क्या हुआ कि 10 सालों के लिए एक टैक्स फिक्स कर दिया गया, मतलब टैक्स लगा दिया गया कि भैया ये टैक्स पे करना है आपको, मतलब फिक्स नहीं किया गया, 10 सालों के लिए एक रूल लाया गया कि आपको इसके हिसाब से पे करना है, ऐसा पे करना है, ये आधार रहेगा आपका। पर वो जो दूसरी वाली जो नीति थी ना भू बंदोबस्त वाली, भू स्थायी बंदोबस्त वाली, सॉरी स्थायी बंदोबस्त वाले में क्या हुआ कि एक पूरा प्रॉपर सिस्टम लाया गया, स्थायी फिक्स किया गया टैक्स को कि आपको इतना ही पे करना है, इतने टाइम के लिए इतना पे करना रहेगा हमेशा के लिए, लाइफ टाइम के लिए। पर जो ये वाली नीति थी ना भू बंदोबस्त वाली, उसमें क्या था कि दस वर्षों के लिए ही लाया गया था। अब जो दस वर्ष वाला जो लाया गया था वो कब लाया गया था, तो 1789 में लाया गया, ठीक है, 1789 में ये लाया गया। जिसके अंदर में क्या होता है कि कौन लाया था, जिसमें गवर्नर जो थे वहाँ पे कार्यकारी गवर्नर सर जॉन सोरा, ठीक है, सर जॉन सोरा के नेतृत्व में ये लाया गया था 1789 के अंदर में, जिसको भू बंदोबस्त के नाम से जाना गया था, 10 सालों के लिए लाया गया था, ठीक है। दूसरा जो नीति था, ठीक है, ब्रिटिश काल के अंदर में जो स्थायी बंदोबस्त के नाम से जाना गया। स्थायी बंदोबस्त मतलब क्या होता था, फिक्स व्यवस्था, ठीक है, एकदम परमानेंट फिक्स व्यवस्था था, जो 1793 में लाया गया, ठीक है।
सेवनटीन नाइन्टी थ्री में आया। सेवनटीन नाइन्टी थ्री में ला, लाने के बाद क्या हुआ, इसको किसने लाया, तो गवर्नर लॉर्ड कार्नवालिस ने लाया था, ठीक है। जिसके कारण से क्या हुआ, यहाँ पे करों को लिए हमेशा के लिए फिक्स कर दी गई थी कि ये दर रहेंगी कर की, ठीक है। जमींदारों को बहुत ज़्यादा लाभ हुआ, ठीक है, क्योंकि अब क्या होता था, अब वो ज़्यादा फसल उगाएं चाहे कम उगाएं उतना ही टैक्स भरना है। अगर फसल कभी ज़्यादा उगा तो उनको प्रॉफिट होता था, अगर लॉ कम उगा तो लॉस होता था, ठीक है। तो ये रहता था। ब्रिटिश साम्राज्य की जो जड़ें थी वो मजबूत होती चली गई, ठीक है। उत्पादन में वृद्धि हुआ, निश्चित कालीन आय में वृद्धि हुई, ठीक है। ये फिक्स हुआ गया ब्रिटेन का कि भैया आप मतलब पहले क्या होता था कि जैसे मान लो आपने किसी से उधारी ले रखी है, ठीक है। अब आपने बोला कि भैया मैं पाँच तारीख को आपको पाँच लाख रुपए दूंगा, ठीक है, पाँच लाख रुपए दूंगा पाँच तारीख को, आपने ये बोल दिया। अब ना आपको पता है कि मेरा ना टैक्स आना है भैया, ठीक है, लोग मुझे पैसे देने हैं, मैं वसूल करके लाऊंगा। तो वसूल करके लाऊंगा तो आपने किसी का फिक्स अमाउंट तो ना बांध रखा है कि भैया दस आदमी पाँच आदमी से एक एक लाख रुपए लेना तो पाँच लाख आएगा, मैं इधर दे दूंगा, ऐसा तो आपने कर नहीं रखा। तो अब लेने के लिए गए आप चार तारीख को, चार तारीख को पता चला आपको एक ने दस हज़ार दिया, एक ने तीस हज़ार दिया, और लास्ट में आपके पास टोटल आते हैं जो अमाउंट आता है वो टोटल दो लाख ही आता है, ठीक है। तो ये फिक्स नहीं हुआ ना, तो इस तरह से तो बार बार घट रहा है बढ़ रहा है, आप दिक्कत होगी आपको, अब जबान तो आपका ख़राब हो गया। पर अगर आपने एक फिक्स कर दिया कि भैया आपको हर बार इतना ही देना है, तो उसमें आपका प्रॉफिट क्या है कि आप आए, हाँ भाई एक लाख रुपए दे दे, पांच लोगों से आपने एक लाख रुपए लिया और इधर ले आके दे दिया, और हर बार का फिक्स है, तो यहाँ पे निश्चित आय का स्रोत बनता चला गया, ठीक है, समझ में आता है, ये हो जाता है। यहाँ पे मुगल और दिल्ली सल्तनत के बारे में हम बात करें कि किस तरीके से उन्होंने जो टैक्स व्यवस्था था वो पूरा लाया, ठीक है। तो यहाँ पे मुगल और सल, दिल्ली सल्तनत के अंदर में भी टैक्स व्यवस्था आया, जिसके अंदर में भूमि को वर्गीकृत किया उन्होंने, ठीक है, कि वर्गीकृत करके बांटा और उसके आधार पर उन्होंने टैक्स वसूलना शुरू किया। और टैक्स वसूलने के लिए उन्होंने अलग अलग तरह के अधिकारियों की नियुक्ति करी, ठीक है। अनाज के आधार पर भी टैक्स उन्होंने वसूला, ठीक है, कि अनाज किस तरह का है, किस तरह की मांग है, उसके लिए उन्होंने अलग अलग तरह के कर भी लाए। जैसे मवेशी कर, आप जानवर पाल रहे हो, ठीक है, मवेशी पाल रहे हो, तो उसके लिए भी टैक्स आपको भरना पड़ेगा, ये उन्होंने व्यवस्था किया, ठीक है। साथ साथ में उन्होंने क्या किया, चारगाह कर अगर चरा रहे हो, अपनी गाय गाय भैंस को चला रहे हो तो उसके लिए भी टैक्स भरो, ठीक है। सिंचाई कर रहे हो उसके लिए टैक्स भरो, ठीक है। नमक कर लाया गया। तो इस तरह से चीज़ें यहाँ पे इम्प्लीमेंट की गई। भूमि जैसे मान लो आपकी शुष्क है, जहाँ पर आप वर्षा पे निर्भर होते हैं, तो उसके लिए भी आपको टैक्स भरना पड़ेगा। तो इस तरह से किया गया था, समझ में आता है। तो यहाँ पे ये वाला बन जाता है हमारा। अगला क्वेश्चन पॉइंट हमारा बनता है करों का इस्लामिककरण, ठीक है। करों का इस्लामिक कर सिद्धांत क्या था, इस्लामिक सिद्धांत क्या था। यहाँ पे हम यहाँ पे बात करते हैं कि जो जो हमने वो बताया ना ऊपर में, जैसे दिल्ली सल्तनत और मुगल साम्राज्य वाले, तो उससे ही रिलेटेड वहाँ पे काफ़ी सारे पॉइंट जो है सिमिलर मिल जाते हैं इसके अंदर में कि ये वाले ही पॉइंट्स हम यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पे करों का इस, इस्लामिकरण करने का मतलब क्या हुआ कि जो कर लिए जाते थे, जो टैक्स लिए जाते थे, ठीक है। वो कई बार क्या होते थे, जैसे गैर मुस्लिम हूँ मैं, गैर मुस्लिम हूँ मैं, हिंदू हूँ, आप मुस्लिम हो, तो गैर मुस्लिम पे लगाए जाने वाला टैक्स तो जजिया कर, ठीक है। तो भारत के अंदर में जैसे जो भी मुगल सम्राट शासक आए तो उन्होंने क्या किया कि भारतीयों पे गैर मुस्लिम टैक्स लगाया, ठीक है। अलग अलग तरह की इसी आधार पे ना कई सारे टैक्स बनाया था उन्होंने, ठीक है। तो वो सारा लगाया। दोस्तों जितने भी ये मैं पॉइंट्स बता रहा हूँ ना, सारे मैं पहले करवा चुका हूँ आपके फाइव इयर्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के अंदर में, तो आप एक बार ज़रूर देख लेना, ठीक है। और मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो समझ में आ रहा होगा, आपके लिए हेल्पफुल होगा, ठीक है। और इसी तरह की मैं ट्राई करूँगा और भी आपके लिए वीडियो लेकर आऊँ जिससे समझ में आए, आपकी चीज़ें कर क्लियर हो, ठीक है। चलिए हम आगे बात करते हैं अगले पॉइंट का। तो यहाँ पे अगला पॉइंट आता है हमारा, सातवां पॉइंट आ जाता है मध्यकाल में कृषकों की विभिन्न श्रेणियाँ, ठीक है। तो दो मिनट इसको मैं रफ करता हूँ। तो यहाँ पे जो दो श्रेणी, यहाँ पे जो विभिन्न श्रेणियों की हम बात करते हैं ना, मध्यकाल में जो विभिन्न श्रेणियाँ थी, ठीक है। तो यहाँ पे दो श्रेणियाँ प्रमुख होती हैं। कौन कौन सी श्रेणियाँ? पहिकस्त और खुदकस्त, ठीक है। यहाँ पे दो श्रेणियाँ जाती हैं। दो श्रेणियाँ कौन कौन सी? तो पहिकस्त और खुदकस्त। पहिकस्त क्या होते थे, जो मतलब मान लो आ, उनके पास खुद की भूमि नहीं होती थी, वो दूसरे की भूमि पर खेती करते थे। और जो खुदकस्त हुआ करते थे उनके पास खुद की भूमि होती थी। याद रखने का रीज़न है, तरीका है कि खुद कस्त मतलब खुद की भूमि, पहिकस्त दूसरे की भूमि, ठीक है। तो इस तरीके से वो खुद की भूमि पे खेती करते थे। तो यहाँ पे उनका जो जिक्र है मुगल मुगल जो अलग अलग ग्रंथ मुगल साम्राज्य के टाइम पे अलग अलग जो मिले सरकारी दस्तावेज मिले उसके अंदर मिल जाता है। खुदकस्त का जो कहा जाता था मुगल दस्तावेजों के अंदर में खुदकस्त को मालिक ज़मीन के नाम से जाना गया, ठीक है। जो खुदकस्त हुआ करते थे उनको मालिक ज़मीन के नाम से जाना गया, ठीक है। समझ में आता है। यहाँ पे राजस्थान में इनको गो गाहे गावेती कहा गया, गहरूला कहा गया, ठीक है। महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के अंदर में मिरासी कहा गया, ठीक है। इनको ये खेतीहर कृषक थे, ये खेती करते थे, खेतीहर कृषक थे, ठीक है। खेती बाड़ी में गांव के निवास करते थे और जहाँ पे रहते थे वहाँ पे स्थायी निवास करते थे, मतलब फिक्स परमानेंट वही जगह रहता था। भू के स्वामी होते थे, ज़मीन के मालिक होते थे, ज़मीन पे इनका पूरा अपना अधिकार होता था, ठीक है। ये ज़मींदारी दर्जा इनको हासिल थी, ये ज़मींदार की तरह पे यहाँ पे ट्रीट किया जाता था इन्हें, ठीक है। वो पट्टा लगा सकते थे, जो उनका ज़मीन थी वो वंशानुगत थी, मतलब मेरे बाप के बाद मैं मेरा, फिर मेरे बाद मेरे बेटे का, इस तरह से चीज़ें चलती थी। तो यहाँ पे वंशानुगत आधार पे थी। पर यहाँ पे हम जब पहिकस्त की बात करते हैं तो उनके पास खुद की भूमि नहीं थी, ठीक है। वो दूसरों की भूमि पे खेती करते थे, वो स्थायी निवास नहीं करते थे, वो एक जगह पे परमानेंटली फिक्स रह के नहीं रहते थे, वो झोपड़पट्टियाँ, अस्थायी झोपड़पट्टियों का निर्माण करते थे और एक जगह से दूसरी जगह वो ट्रैवल करते रहते थे, ठीक है। वो खुद की ज़मीन के मालिक नहीं थे, उनके पास अधिकार नहीं थे। और वो यहाँ पे एक तीसरे वर्ग के बारे में बात किया जाता है, ठीक है। दो वर्ग तो मेन हो गए, तीसरा वर्ग यहाँ पे आ जाता है मुजारा, ठीक है। मुजारा, मुजारा क्या होता है? मुजारा क्या होता है? जो जोत नहीं बेच सकते थे, ऐसे व्यक्ति जो जोत को नहीं बेच सकते थे वो मुजारा कहलाता था, ठीक है। समझ में आता है। अगला क्वेश्चन आ जाता है हमारे यहाँ पे, बात करते हैं दोस्तों निरोधीकरण का।
ठीक है, अगला क्वेश्चन आ जाता है हमारा निरोधीकरण। इसमें क्या था, जैसे औद्योगिकरण होता है ना, उद्योग का विकास, उद्योग का विकास, उसी तरह निरोधीकरण जहाँ पे उद्योग का रुकावट, मतलब ऐसा टाइम पीरियड जहाँ पे उद्योग थोड़ा थोड़ा बढ़ना शुरू हुए, स्टार्टिंग में था जो कहते हैं ना बेबी स्टेप ले रहे थे, तो उस तरीके का भारत के अंदर में निरोधीकरण का स्टार्ट हुआ, जहाँ पे अंग्रेजों, जब अंग्रेज सब, ये पूरा जो टाइम पीरियड था 19वीं शताब्दी का मान सकते हो, जहाँ पे अंग्रेज सब भारत पर प्रथम विश्व युद्ध के टाइम पे बिजी थे, तो उस टाइम पे भारतीय जो अर्थव्यवस्था थी उसको बहुत ज़्यादा हेल्प मिला आगे बढ़ने में, भारतीय अर्थव्यवस्था को बहुत ज़्यादा हेल्प मिला आगे बढ़ने में, और वो बढ़े, उसके कारण से यहाँ पे निरोधीकरण कहा गया। ठीक है, अब रीज़न क्या था कि जैसे मान लो अब अंग्रेज सब उधर बिजी थे तो भारतीय अर्थव्यवस्था को टाइम मिला बढ़ने के लिए, वो धन की निकासी कम हुई, ठीक है, जिसके कारण से भारत के जो पैसे थे भारत के अंदर में लगना शुरू हुआ, ठीक है, और रेल का विकास होना शुरू हुआ। तो इस तरीके से काफ़ी सारी चीज़ें जो थी ना भारत के पक्ष में जा रही थी, जिसके कारण से यहाँ पर निरोधीकरण हमें देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों। ठीक है, यहाँ पे अगला पॉइंट आ जाता है आपका भारतीय अर्थव्यवस्था का इतिहास लेखन। यहाँ पे अगर भारतीय अर्थव्यवस्था का इतिहास लेखन की बात करो तो यहाँ पे कई सारे विचारकों के ऊपर में भी, दृष्टिकोण के ऊपर में भी क्वेश्चन बनता है कि मार्क्सवादी विचारधारा का दृष्टिकोण बताइए, ठीक है, और सामंतवादी, मतलब अलग अलग तरह की विचारधारा जो थी ना उसके ऊपर आधार पर, उदारवादी हो गया, मार्क्सवादी हो गया, नवउदारवादी हो गया, इनके आधार पर आप भारतीय अर्थव्यवस्था इतिहास लेखन के दृष्टिकोण को बताइए। ठीक है, ये क्वेश्चन बन के आता है। अब ये देखो होता क्या है भारतीय अर्थव्यवस्था का इतिहास लेखन, ये समझते हैं। अब देखो किसी भी टॉपिक के बारे में सपोज करो आप, मैं और चार, हम चार लोग हैं, चार लोग गए एक मूवी देखने के लिए, मूवी देखकर आए, ठीक है, मूवी को हम पूरा देखकर आए। अब घर पे आने के बाद चारों से वन बाय वन पूछा गया कि भैया मूवी कैसी थी। अब मुझे अच्छी लगी, मैंने बताया कि ये चीज़ें हैं। दूसरे वाले को कम अच्छी लगी, उसने वो बताया कि उसको क्या नेगेटिव दिखा, क्या पॉजिटिव दिखा। तीसरे वाले ने भी ऐसे कुछ, तो वहाँ पे चार अलग अलग लोगों ने जो बताया ना, वो जो चार अलग अलग लोगों ने बताया वो क्या बना, उनका विचारधारा बना, दृष्टिकोण बना कि उन्होंने ये सोचा, उन्होंने ये लगा, ठीक है। वही आगे चल के Exam में क्वेश्चन बन जाता है कि भैया मूवी को स्टडी करने का अलग अलग दृष्टिकोण बताइए, इतिहास लिखने का दृष्टिकोण बताइए। तब जैसे मान लो जो ब्रिटिश थे तो उन्होंने जो इतिहास लिखा वो अपने पक्ष के आधार पर लिखा। वो कोई भी अगर अपने बारे में लिखेगा ना तो बुरा थोड़ी ना बोलेगा कि यार मैं बुरा हूँ, अब मैं ही पढ़ा रहा हूँ, तो अगर मुझे कोई गलत दिख रहा है पढ़ाते समय, ऐसे पता तो चलता नहीं है पढ़ाते समय कि क्या गलत पढ़ा रहा हूँ, तो मैं नहीं बता सकता ना कि मैं ये गलत पढ़ा रहा हूँ, पर अगर आप बताओगे तब मुझे पता चलेगा कि हाँ ये गलत हुआ यहाँ पे, I I need to improve, ठीक है, तब मैं इंप्रूव कर पाऊंगा, अदरवाइज इंप्रूव नहीं कर सकता, ठीक है, समझ में आ रहा है। नॉर्मली हम क्या करते हैं, हम हमें अपनी खासियत तो पता होती है कि हम ये चीज़ें जानते हैं, बट हमें अपनी कमियां दूसरों से अगर पता चलती है तब हमें पता चलता है कि हमें इंप्रूव करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे भारतीय अर्थव्यवस्था के इतिहास लेखन में क्या था कि ज़्यादातर जो अर्थव्यवस्था का लिखा गया, इतिहास लिखा गया, वो ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा लिखा गया, ठीक है, उनके दस्तावेजों को आधार बनाया गया। इसके ऊपर मैंने एक प्रॉपर सीरीज बनाई थी, एक प्रॉपर वीडियो बनाई थी, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक्स मिल जाएंगे, वहाँ से आप देख सकते हो।
ठीक है, तो यहाँ पे क्या था, भारतीय अर्थव्यवस्था का इतिहास लेखन के अंदर में अलग अलग अधिकारियों द्वारा उसका इतिहास बनाया गया, लिखा गया। जो मार्क्सवादी थे, मार्क्सवादी क्या मानते थे कि आरंभ में जो उपनिवेशिक अर्थव्यवस्था था वो विध्वंसकारी था। ठीक है, विध्वंसकारी कैसे, मतलब वो बोले कि यार बेकार था, अच्छा नहीं था। ठीक है, क्योंकि वो उन्होंने धन निकासी शुरू किया, भारत के ऊपर में खर्च नहीं किया, ठीक है, वो सिर्फ अर्निंग के लिए आए हुए थे, तो इस तरह से चीज़ें दिख रही थी ना, तो उसके कारण से उन्होंने विध्वंसकारी बताया। ठीक है, तो वहीं पर अगर उदारवादी या पूंजीवादी थे वो कहते हैं कि भैया ये तो हेल्पफुल थी। जो उपनिवेशिक दृष्टिकोण वाले व्यक्ति थे उन्होंने बोला हेल्पफुल थी, क्योंकि भारत के अंदर में रेल लेकर आया, तुम्हारी कानून व्यवस्था को इम्प्रूव किया, ठीक है, और भी तरह से चीज़ों से हेल्प करी तुम्हारी। ठीक है, तो ये चीज़ें यहाँ पे पॉजिटिव पॉइंट में वो दिखाने की कोशिश करते हैं। ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे अब आ जाता है सामंतवाद, दसवां क्वेश्चन आ जाता है, दसवां पॉइंट आ जाता है हमारा सामंतवाद। सामंतवाद क्या है, तो एक तरह से भूदास को हम सामंतवाद कहते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन ये भी बनकर आया था पिछली बार, ठीक है, कि सामंतवाद क्या है और क्या आपके विचार से आपको क्या लगता है भारत में सामंतवाद है या नहीं। ठीक है, इस तरह का क्वेश्चन बनकर आया था पिछले साल आपके Exam में। ठीक है, तो यहाँ पे हम सामंतवाद की बात करते हैं, तो सामंतवाद है क्या, तो सामंतवाद एक तरह से भूदास, मतलब जैसे मान लो मेरे पास बहुत बड़ा जमीन है, ठीक है, अब सारे जमीन पे तो मैं अकेले जाके खेती कर नहीं सकता, रख देखभाल कर नहीं सकता, तो मैंने क्या किया भाई, ये वाला टुकड़ा किसी को दे दिया, ये वाला टुकड़ा किसी और को दे दिया, ये वाला टुकड़ा किसी और को दे दिया, ये वाला टुकड़ा किसी और को, ऐसे करके मैंने ना पूरे ज़मीन को बांट दिया अलग अलग टुकड़े में। जिस व्यक्ति को दिया है मैंने वो कहलाया सामंत। ज़मीन के साथ साथ में मैंने उसको कुछ अधिकार भी दिए। अधिकार क्या दिए, वो अपना खुद का सेना रख सकता है, ठीक है, वो खुद की अपनी व्यवस्था बना सकता है। और उस व्यवस्था के अंदर में क्या होता था, जमीन का टुकड़ा नहीं बात कर रहा मैं, एक तरह का पूरा जमीन के रूप में भी होता था और पूरे पूरे गांव के रूप में भी सामंत दिए जाते थे। ठीक है, सामंत दिए जाते थे। आप ना, आप वो मूवी देख लेना, बाजीराव मस्तानी करके एक मूवी है, ठीक है, आप अगर टाइम मिले तो देखना। उसके अंदर मैं थोड़ा सा रिकैप करना, मूवी को याद करना, तो वहाँ पे जो बाजीराव होता है ना, उसके पिताजी जो होते हैं वो उनको भी एक सामंत जैसा बनाया जाता है, जहाँ पे वो किस तरह के, वो किसी एक जगह के पूरे अधिकारी होते हैं और उस जगह का टैक्स कलेक्शन कितना आना है, ठीक है, किस तरह से होना है, वो पूरा बाजीराव वो देखता है। ठीक है, उसके फादर के बाद वो बनता है तो दिखता है वहाँ पे। थोड़ा सा अपने याद करना, देखना, आपको समझ में आएगा। ठीक है, तो इसी तरीके से सेम व्यवस्था थी, बस ये क्या होता था, भूदास के तौर पर ट्रीट किए जाते थे कि जमीन के दास हैं, ठीक है, क्योंकि इनके खुद के तो मालिक होते नहीं थे, राजा द्वारा दिया जाता था, तो भूदास के तौर पर ट्रीट किए जाते थे। तो भारत में भी क्या सामंतवाद व्यवस्था थी या नहीं थी, आपको कमेंट करके बताना है। ठीक है, अगले पॉइंट पर हम बढ़ते हैं। अगला पॉइंट आ जाता है दोस्तों यहाँ पे भू अनुदान और अग्रहार ब्राह्मण। तो यहाँ पे मैं पहले ही बता चुका हूँ ऊपर आपके जो चोल वाला पढ़ाया था उसके अंदर में इस वाले क्वेश्चन का आंसर। अग्रहार मतलब क्या होता है, उपहार के रूप में दान देना, ठीक है, और ब्राह्मण मतलब क्या होता है, ब्राह्मणों को दिया जाने वाला दान। इन दानों के अंदर में हमेशा उपजाऊ भूमि को दिया जाता था जिससे कृषि को प्रमोट कर सके, ठीक है। अब भू अनुदान बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक रहा जो चोल व्यवस्था के अंदर में, दक्षिण भारत के अंदर में बहुत ज़्यादा दिया गया, ठीक है। और पहले के टाइम में क्या होता था, मुझे इवन खुद के घर में भी अगर हम बातचीत कर रहे होते कई बार, ठीक है, तो हम सब बैठकर जब बातचीत करते हैं तो पापा या फिर दादा सब जो बताते हैं कि यार ये वाली जो ज़मीन थी वो हमारी थी पहले, हमने क्या किया, बसा दिया लोगों को, बसा दिया किस तरह से। तो यार जैसे गांव में पहले क्या था ना कि गांव अब धीरे धीरे पॉपुलेशन बढ़ रहा है, धीरे धीरे लोग आ रहे हैं, पर गांव में पहले क्या होता था कि एक बंदा यहाँ पर है, एक बंदा यहाँ है, तो दूसरा बंदा यहाँ है, तीसरा बंदा यहाँ है, अगर ज़रूरत पड़े जब तक इधर वाला इधर आए, इधर वाला इधर आए, बीच वाला मर जाए। तो उन्होंने क्या किया, लोगों को दूसरे दूसरे गाँव से लेकर आते, ठीक है, जिसको कोई प्रॉब्लम थी या कुछ था या दोस्त यार था उसको बुला के लाए और अपनी ज़मीन दी कि ले तू यहाँ पे बैठ, यहाँ पे बना, खेती कर, ये रहा ज़मीन, ऐसे दिए। बाद में बताते कि पापा दादा कि यार ये वाली ज़मीन थी अपनी थी, हमने इनको बसाया है, हम यहाँ से आके बसे हैं, ये इनको बसाया है, ऐसे करके चीज़ें। तो यहाँ पे वो भू अनुदान बहुत बड़ा एक रोल प्ले करता है, ठीक है, समझ में आता है। अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पे अगला टॉपिक आ जाता है 1950 के बाद की नई आर्थिक व्यवस्था। देखो 1950 हम आज़ाद कब हुए, उन्नीस सौ सैंतालीस में। अब इस समय हम आज़ाद हो चुके थे। आज़ाद होने के बाद में नई आर्थिक व्यवस्था क्या थी। अब देखो 1950 के अंदर में हमारे प्रथम प्रधानमंत्री होते हैं डॉक्टर जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर कह रहा हूँ सॉरी, पंडित जवाहरलाल नेहरू होते हैं हमारे प्रथम प्रधानमंत्री। पंडित जवाहरलाल नेहरू के अध्यक्ष में एक योजना आयोग का गठन किया जाता है। दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है योजना आयोग का नया नाम क्या है और इसका नाम कब चेंज किया गया, ठीक है। योजना आयोग का नया नाम क्या है और इसका नाम कब चेंज किया गया, अगर आपको पता है तो कमेंट करके बताइए, नहीं पता है गूगल कीजिए, आपको भी नॉलेज मिलेगा, ठीक है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो हमारे प्रथम प्रधानमंत्री के द्वारा क्या किया गया, योजना आयोग का गठन किया गया। एक तरह का थिंक टैंक था जिसके अंदर में ना लोग आते थे, जो बड़े बड़े लोग नहीं, मतलब मैं चलते फिरते नहीं पहुंच गया, वहाँ के जो अधिकारी हुआ करते थे, अध्यक्ष के तौर पर प्रधानमंत्री को नियुक्ति की जाती थी, उसके अंदर में प्रधानमंत्री उसका अध्यक्ष होता था, ठीक है, और बाकी उसके जो अधिकारी होते थे वो थिंक टैंक का काम करते थे। तो सोचते थे कि हम अपनी अर्थव्यवस्था को इम्प्रूव करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, करंट कंडीशन को सुधार लाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, ये चीज़ तरह की चीज़ें सोची जाती थी। जिसके अंदर में सबसे पहला रिजल्ट के तौर पर आता है पंचवर्षीय योजना। पंचवर्षीय योजना नाम से ही पता चलता है क्या, पाँच सालों के लिए बनाई जाने वाली योजना। रीजन क्या रखा गया कि वो जो विकास करने का उन्होंने दो तरीके रखे, एक होता था लघु और एक होता था दीर्घ। लघु टाइम, शॉर्ट टाइम पीरियड का जो विजन होता था क्या होता था कि भैया कोई योजना ऐसी लाओ जो शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए काम करे। शॉर्ट टाइम पीरियड मतलब क्या, साल दो साल के अंदर में उसका दिख जाए अपना प्रोग्रेस रिपोर्ट, और कोई योजना ऐसी लाओ जो पाँच साल, सात साल, दस साल में दिखे। तो एटलीस्ट उसको रखा गया पाँच साल का कि एक जो किसी भी व्यक्ति का जो प्रधानमंत्री बनता है उसका टाइम पीरियड क्या है, पाँच साल का, तो एटलीस्ट पाँच साल के पीरियड में उसके टाइम में तो दिख ही जाए, पाँच साल तक खत्म हो जाए। तो इस तरीके से बांटा गया। साथ साथ में पंचवर्षीय योजना में कई सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को उठाया गया कि इसके ऊपर हम वर्क करने वाले हैं, ठीक है। एल इस समय जो था ना 1950 के टाइम पे, तो विदेशी व्यापार को भी थोड़ा बहुत प्रमोट किया गया, ठीक है। जो भारतीय उद्योग थे उनको बढ़ावा दिया गया, निजीकरण को बढ़ावा दिया गया, कैपिटलाइजेशन जो निजी थे ना पूंजीवादी लोग, उनको बढ़ावा दिया गया, ठीक है। अलग अलग तरह के टैक्स को लाया गया, छूट दिया गया, इस तरह से चीज़ें की जाने लगी। साथ साथ में दोस्तों यहाँ पर जो आपका वो था ना हरित क्रांति जैसी चीज़ें, उसकी भी शुरुआत यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। कृषि को प्रमोट करने की बात की जाती है कि किस तरीके से की जाए, सिंचाई व्यवस्था लाना, ठीक है, नई नई तरह के फसलों के ऊपर में चीज़ें करना, तो वो यहाँ पर साथ साथ में औद्योगिकरण को भी बढ़ावा दिया जाने लगा। तो सभी को सम्मिलित करके लेके चलने का यहाँ पे लक्ष्य रखा गया, जो 1950 की नई आर्थिक नीति के तौर पर जानी गई, ठीक है। रेलवे का प्रभाव, one of the best topic of your chapter. Railway का प्रभाव क्या था? अब रेलवे था क्या, आपको पता हुआ अंग्रेजों ने रेलवे लाया, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। क्या लगता है आपको कि रेलवे का जो विकास हुआ, रेलवे लाया गया, वो क्या हमारे लिए था, हमारे पर्पस के लिए, हमारे फ़ायदे के लिए था? बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। ये अंग्रेजों ने अपने पर्पस के लिए लाया, अपने फ़ायदे के लिए लाया। किस तरह से? रेल के कारण से क्या हुआ, अंग्रेजों सबको एक जगह से सामान दूसरी जगह ले जाने में आसानी हुई, एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में आसानी हुई। अब वो सेना का कई बार होता था ना, हमला कर देते थे लोग, जो भारतीय लोग थे उन पर अटैक कर देते थे, तो सेना को एक जगह से दूसरी जगह कम टाइम में पहुंचाना, पहुंच जाए, उसके लिए उन्होंने रेलवे का विकास किया भारत के अंदर में, ठीक है। और साथ साथ में धन जो होते थे ना, जो भारत से चो, वो चोरी करके तो नहीं कह सकते, मतलब एक जगह से दूसरी जगह जो धन ले जाते थे, धन निकासी करते थे, भारत से ब्रिटेन ले जाते थे, तो उसमें रेलवे का बहुत बड़ा योगदान था। अब ट्रेन से तो ब्रिटेन तक लेके जाएंगे नहीं, तो उसके लिए वो क्या किया उन्होंने, रेल मार्ग का स्थापना किया। रेल से वो एक जगह से दूसरे बंदरगाह पे ले जाते थे, वहाँ से वो नाव में भरकर, ठीक है, जहाज़ों में भरकर वो अपने वो ले जाते थे, इंग्लैंड ले जाते थे। तो इस तरीके से ये चीज़ें चलती गई, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे रेल का विकास, रेल का प्रभाव, रेल का प्रभाव यहाँ पे देखने को मिलता है। भारतीय जो लोग थे, जो भारतीय जो आंदोलन कर रहे थे, स्वतंत्रता आंदोलन जिसे हम कहते हैं कि आंदोलन कर रहे थे, तो उनका मुंह बंद रखने के लिए भी ना, कांग्रेस का मुंह बंद रखने के लिए उस समय का जो लोग थे उनका मतलब उनको जवाब देने के लिए भी रेल का निर्माण किया गया। और आम लोगों की नज़र में ये बताया गया, देखो भैया हम तो रेल का निर्माण कर रहे हैं, हम क्या सब कुछ लेके जा रहे हैं पर रेल लेके जाएंगे क्या, पटरी उखाड़ के ले जाएंगे? नहीं ले जाएंगे ना, आप ही के लिए है ना, आपको ही फायदा होगा। तो इस तरीके की चीज़ें उन्होंने बोला और लोगों ने एक्सेप्ट भी किया। कई जगह पर उन्होंने देखा जाता है कि एक्सेप्ट किया लोगों ने, ठीक है। तो वहाँ पे ये नरमी बरती लोगों ने उनके साथ में। अब सच में ये देखो चीज़ें थी कि रेल का निर्माण उन्होंने किया, तो उन्होंने लोगों को बोला कि भैया रेल का निर्माण हमने किया, हम आपके यहाँ से सोना चांदी उठा उठा के ले जा रहे हैं क्योंकि ये उठने वाली चीज़ें, रेल का निर्माण कर रहे तो आप ही का फायदा होगा ना, आप ही का होगा ना फला। हम कॉलेज बना रहे तो कॉलेज से हम किताबें ले जा सकते हैं, कॉलेज तो पर वहीं रहेगा ना। हमने आपका संसद भवन बनाया तो हम क्या संसद भवन उठा के ले गए? नहीं ले गए ना, वो वहीं है ना। तो इस तरीके से रेलवे का प्रभाव देखने के लिए मिलता है, ठीक है। आगे हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पे चौदहवीं चौदहवां जो क्वेश्चन आ जाता है, अठारहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी में भारतीय उद्योग में परिवर्तन। देखो अठारहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी के टाइम पीरियड में क्या होता है, जो मैंने अभी ऊपर में बताया था ना कि अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी के टाइम पीरियड में क्या होता है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, ठीक है, वर्ल्ड वॉर फर्स्ट स्टार्ट हो चुका होता है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्ट होने के कारण से क्या होता है कि जो उद्योग में परिवर्तन शुरू होता है, क्योंकि जितनी भी बाहर की जो कंपनियां होती हैं वो सारे हथियार बनाने में लग जाती हैं। भारतीय कंपनियों को टाइम मिलता है, मौका मिलता है इंप्रूव करने का, ठीक है। साथ साथ में जो विदेशी कई सारे जो लोग होते हैं वो भारतीय कंपनियों को हेल्प भी कर रहे होते हैं, ठीक है। यूरोपीय कंपनी का ना एक तरह का दबदबा देखने के लिए मिलता है भारतीय बाजारों में, ठीक है। हम भी भारतीय, जो भारतीय बाजार, भारतीय मार्केट होते व्यापारी थे, वो भी यूरोपीय बाजार में घुसते हैं, ठीक है।
बहुत ज़्यादा आयात निर्यात की संभावनाएं बढ़ती हैं। तो इस तरीके से भारतीय उद्योग के हम दिखाते हैं, ठीक है। अगला यहाँ पे पॉइंट आ जाता है दोस्तों, भारत में विज्ञान तथा तकनीक में विकास। अब देखो, अब यहाँ पे हम ना मान के चलो हम आज़ाद हो चुके हैं, स्वदेशी आंदोलन आज़ाद हो चुके हैं हम धीरे धीरे करके पूरा, ठीक है। आज़ाद होने के कारण से अब हम क्या चाहते हैं भैया, मतलब आज़ाद हो चुके हैं या फिर आज़ाद होने वाले हैं, क्योंकि स्वदेशी आंदोलन चल रहा है ना, तो उस समय हम आज़ाद होने के कगार पे थे। तो अब हम क्या करते हैं, लोगों को कह, मतलब अंग्रेजों को हम दबाव बनाते हैं कि भैया हमारे लिए विज्ञान और तकनीक का विकास करो। तो उन्होंने नए नए तरह के कॉलेज खोले, विकास करें, इसके लिए हमने क्या किया, राजनीतिक दबाव भी बनाया पॉलिटिकली तौर पर कि भैया आप इस पर करो, इससे फ़ायदा होगा। और विज्ञान और तकनीक के विकास से क्या हुआ, कृषि में बढ़ोतरी हो रही थी, ठीक है, शिक्षा में बढ़ोतरी होती है, एजुकेशन के लिए बढ़ोतरी होती है, तकनीक का उपयोग एजुकेशन के लिए किया जाने लगा, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें यहाँ पे परिवर्तित होती चली गई। सोलहवां पॉइंट आ जाता है आपका दोस्तों, जनसंख्या की परिवर्तन, कृषक समाज पर प्रभाव। अब देखो, जनसंख्या हर समय के साथ में जनसंख्या या फिर बढ़ रहा था या फिर घट रहा था, ठीक है। जब 19वीं शताब्दी से पहले का जो टाइम पीरियड था उस समय पे क्या हुआ, अठारह सौ सत्तावन का ऑलमोस्ट मान के चलो, उससे पहले तक का क्या हुआ, जनसंख्या में बहुत ज़्यादा तेजी से गिरावट देखी जाने लगी। गिरावट क्या थी देखे जाने का, मृत्यु दर बढ़ी जिसके कारण से जन्म दर घटा जिसके कारण से गिरावट हुई। पर उसके बाद से जब 19वीं शताब्दी शुरू हो जाता है तो उसके बाद से क्या होता है कि वो यहाँ पर जनसंख्या में बढ़ोतरी होती है और बहुत तेज़ी से बूस्ट करता है। किस तरह से, क्यों, रीज़न क्या था कि मृत्यु दर घट गया और जन्म दर में बढ़ोतरी हुई। अब इन दोनों के रीज़न क्या था कि बढ़ रहा है घट रहा है, रीज़न क्या था, तो रीज़न क्या था, तकनीक में सुधार। तकनीक में सुधार हुआ, चीज़ों में सुधार हुआ। पहले लोग ऐसे ही मर रहे थे तो अब उन्होंने ऐसी मतलब दवाई देने लगे, हॉस्पिटल्स खोलने लगे, तो उसमें तकनीक में सुधार हुआ ना, और रहन सहन में बदलाव हुआ। आप मान लो एक ऐसे इलाके में रहते हो, दिल्ली जैसे इलाके में रहते हो जहाँ पे वो गैस चैम्बर के तौर पे दिवाली के टाइम पे, मतलब विंटर के टाइम पे बन जाता है, दिवाली कहना गलत होगा, विंटर के टाइम पे वो गैस चैम्बर के रूप में बदल जाता है, ठीक है। तो गैस चैम्बर के रूप में बदला कारण बहुत सारे होते हैं, ठीक है। तो अब वहाँ पे रहने पे एक सर्वे में ये पता चलता है कि आप रोज़ अपना एक मिनट कम कर देते हो, एक मिनट कम कर देते हो मतलब साठ दिन आपने रहा तो साठ एक घंटा आपका कम हो गया लाइफ का। और पता नहीं मैं तो यहाँ पर कितने सालों से रह रहा हूँ, पता नहीं कितने घंटे कम हो गए मेरे, ठीक है। तो ये मेरा क्या हुआ, जो टाइम पीरियड था कि साठ साल जीना सत्तर साल जीना है, वो तो कम हो गया ना, एक डेढ़ घंटा दो घंटा चार घंटा ऐसे करते करते कम हो रहा है ना। पर अगर वही मैं किसी अच्छी जगह पे रहता हूँ जहाँ पे लिविंग स्टैंडर्ड अच्छा है, वहाँ पे खाना पीना अच्छा मिल रहा है, अच्छा वातावरण है, तो वहाँ पे क्या होगा, मेरा लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ेगा, जो हमारा टाइम पीरियड है वो बढ़ेगा। तो इस तरह से चीज़ें यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलती है, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे ये दिख जाता है दोस्तों। तो यहाँ पे जैसे जैसे परिवर्तन हुआ ना समाज के अंदर में, तो वो जनसंख्या परिवर्तन यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। अठारह सौ से लेकर अठारह सौ सत्तावन के बीच में मध्य औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था। अब देखो अठारह सौ लेकर अठारह सौ सत्तावन के बीच में जो मध्य औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था था, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो इसमें क्या था कि जो औपनिवेशिक काल का जो पूरा ही वाला टाइम पीरियड रहा, उसके अंदर में भारतीय उद्योग को प्रमोट किया जाने लगा, ठीक है। क्योंकि इस समय पे ना बहुत ज़्यादा जो लोग थे, बहुत ज़्यादा लोग थे क्या कर रहे थे, आंदोलन पे उतर आए थे कि भैया हमें आज़ादी चाहिए, हमें भारत, अंग्रेजों भारत छोड़ो, ऐसा चीज़ें चलने लगी थी, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह भी हुआ। और जो इस समय का जो टाइम पीरियड था अठारह सौ से लेकर अठारह सौ सत्तावन के बीच में, यहाँ पे भारतीय जो स्वतंत्रता वाले जो लोग थे वो बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट किया उन्होंने, ठीक है, अंग्रेजों को डिस्टर्ब किया बहुत ज़्यादा। और धीरे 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 जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी वो कमज़ोर होते चली गई। अठारह सौ सत्तावन में जो विद्रोह हुआ अठारह सौ सत्तावन का, वहाँ से ईस्ट इंडिया कंपनी पूरी तरह से उखड़ गई और वहाँ से सारा जो राज होता है पूरा जो होता है क्वीन के हाथ में आ जाता है। अब वो क्वीन के डायरेक्टली यहाँ से क्वीन के शासन पे इंडिया को रेगुलेट किया जाने लगा, ठीक है। तो इस तरीके से अब पर यहाँ पे क्वीन से आने से कई सारी चीज़ों में बदलाव भी हुआ, इंप्रूवमेंट भी दिखी, बट वो तो बात की बात थी, उससे पहले भी बहुत सारे उद्योग को उन्होंने प्रमोट किया ईस्ट इंडिया कंपनी ने, ठीक है, क्योंकि ये कंपनी के तौर पे थे तो वो इस तरह से दिखाते हैं, ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। ये पूरा सत्रह टॉपिक मैंने करवाया है इसके अंदर, मतलब ये तो सत्रह आपके सिर्फ नंबर दिख रहे हैं, बट अगर आप एक एक टॉपिक को अगर अलग अलग कर दो, जिसमें मैंने दो दो तीन तीन टॉपिक्स एक में डाल रखे हैं, तो ऑलमोस्ट तीस से टॉपिक ज़्यादा हैं। और पूरे बुक में पचास साठ से ज़्यादा टॉपिक्स हैं। मैंने बहुत सारे टॉपिक्स लिखे थे, उसमें से बहुत सारे में से मैंने ये सिर्फ सत्रह टॉपिक आपके सामने लाया हूँ। वीडियो I hope so बहुत बड़ी बन गई होगी और मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आएगा, आपके लिए ये हेल्पफुल होगा, ठीक है। मैं बनाने वाला नहीं था बट बहुत सारे बच्चों का रिक्वेस्ट आ रहा था कि बनाना चाहिए, ठीक है। तो मुझे भी मतलब मैंने भी ये चीज़ें देखो दोस्तों यार, मैं आ, कोई ऐसा नहीं है कि आपसे झूठ बोलने जैसा कुछ है, मैं खुद भी एक MA History का स्टूडेंट रहा हूँ, तो मैंने भी ये चीज़ें फेस करी हैं कि क्या प्रॉब्लम आती है। IGNOU से पढ़ने पर हमें प्रॉपर क्लास नहीं मिल रही है, ठीक है, Delhi University में भी पढ़ा तो उस तरह से प्रॉपर क्लास नहीं मिली, और इतने आप समर्थ नहीं हो या फिर मैं समर्थ नहीं था कि मैं एक जाके प्रॉपर क्लास ले सकूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होती है क्लास, बहुत महंगी होती है। अगर आप अच्छे प्रोफेसर के पास जाओगे ना कि सर मेरा पढ़ा दो, पहली बात तो रेडी नहीं होते वो, ठीक है, क्योंकि उनके पास इतना टाइम नहीं होता है, पर अगर वो रेडी भी हो गए ना तो आप पे नहीं कर पाओगे, ठीक है। पहली बात लोकल एरिया में।